हेलो एवरीवन, आज है सेकंड सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Zomato के बारे में। साठ रुपए से भी कम कीमत का ये शेयर है, लगातार गिरावट देखने को दोबारा से मिल रही है। हालांकि इससे पहले भी बहुत भयंकर गिरावट थी यहाँ पर, लेकिन उसके बाद वापस से एक बढ़िया बाउंस बैक आया था। लेकिन अब ये दोबारा टूट रहा है और लगातार टूट रहा है और गिरावट आज तो का कुछ ज़्यादा ही थी, साढ़े चार प्रतिशत की गिरावट थी, जबकि बाजार में देखा जाए तो उतनी ज़्यादा गिरावट नहीं थी आज। वीडियो में डिस्कस करेंगे Zomato के बारे में कि क्या इसका फ्यूचर है कि नहीं इस कंपनी का, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल शेयर है ये। तो वीडियो को डिस्कस करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Zomato साठ रुपये से भी नीचे ट्रेड कर रहा है और एक महीने में अगर आप देखो तो साढ़े सात प्रतिशत की तेज़ी ज़रूर थी। अब देखिए 54 से 67 तक चला गया ये, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, लगातार टूट रहा है। अब ये बाउंस बैक भी अगर आ रहा है तो वापस टूट रहा है। इवन अगर आप पिछले एक साल की बात करो तो गिरावट कुछ ज़्यादा ही है। पिछले एक साल में Zomato में 56% की गिरावट है। एक सौ साठ रुपए का शेयर था ये, आज साठ रुपए से भी कम कीमत पर है और बीच में तो ऐसा था कि चालीस रुपए तक चला गया था ये, चालीस रुपए तक। और ये तब था जब इनकी डील हुई थी ब्लिंकिट को लेकर, और जाहिर सी बात है मार्केट ने उसको कुछ पॉजिटिवली नहीं लिया था। Zomato में अगर आप देखोगे तो आईपीओ जो, जो इसका प्राइस था वो सेवेंटी सिक्स रुपीज़ का था और आईपीओ को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। उसके बाद अच्छी खासी तेज़ी ज़रूर आई थी, आईपीओ के बाद भी अच्छी तेज़ी थी, लेकिन पिछले एक साल से ये लगातार टूटता ही जा रहा है, रिकवर नहीं कर पा रहा है। लार्ज कैप शेयर ज़रूर है, 52,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम देखें तो बीएसई में ही एक करोड़ सत्ताईस लाख का है और एनएसई में चौदह करोड़ तक का वॉल्यूम पहुंच चुका है। तो बहुत बड़ी क्वांटिटी में Zomato के शेयर ट्रेड हो रहे हैं, लेकिन कंपनी प्रॉफिट में नहीं है, कंपनी लॉस में है, लेकिन कंपनी के रेवेन्यू में बहुत बड़ी तेजी है। जो रेवेन्यू जून तक 800 करोड़ का था, आज वो 1400 करोड़ पर हो चुका है। क्वार्टरली हम बात कर रहे हैं ये। और साथ ही साथ Zomato की अभी एड भी आई थी जो काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी में भी रही थी। इसके अलावा Zomato का एक और प्रोजेक्ट है जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी बेहतर है, लेकिन इसको एग्जीक्यूट कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। Zomato का अगर आप देखो तो Zomato will now deliver Lucknow kebabs या कोलकाता की स्वीट जो है वो आपके डोर स्टेप तक देके जाएगी। मतलब कि आप भले ही बेंगलुरु में बैठे हो या दिल्ली में बैठे हो, लखनऊ के कबाब हो या कोलकाता की, की मिठाइयाँ हो, वो आप अपने डोर स्टेप पर उसका आनंद ले सके, मतलब आपको वो भी डिलीवर करेगा। कई सारी चीज़ें जैसे कि रसगुल्ला की बात, जैसे कि अगर आप दिल्ली में बैठे हो, मुंबई में बैठे हो, अगर आपको मैसूर पाक चाहिए बेंगलुरु का या मैसूर का, तो वो भी आपको मिल जाएगा। बिरयानी चाहिए हैदराबाद की, वो भी आपको मिल जाएगी। तो डेफिनेटली ये जो प्रोजेक्ट है वो काफ़ी अच्छा है, लेकिन किस तरीके से इसको एग्जीक्यूट किया जाएगा ये देखने ये देखना रहेगा आने वाले दिनों में। हालांकि इस चीज़ को लेकर कई सारे स्टार्टअप्स भी हमने देखे थे बीच बीच में, लेकिन सक्सेसफुल कोई स्टार्टअप्स हो नहीं पाया है अभी तक। Zomato अगर आप देखोगे तो प्रमोटर तो यहाँ पर कोई बड़ा है नहीं, जनरली जो होल्डिंग है वो कंपनी जिन्होंने शुरू करी थी उनके पास है, कुछ बड़े बड़े इन्वेस्टर्स यहाँ पर है उनके पास है, एंजल इन्वेस्टर की बात करो, कुछ बड़े फंड हाउसेस की बात कर लो, उनके पास ज़्यादातर होल्डिंग यहाँ पर देखने को मिल रही है। हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर में इन्फो एज है, पंद्रह परसेंट की होल्डिंग है। आईपीओ के वक्त उन्होंने अपनी कुछ होल्डिंग को बेचा भी था। Zomato में अगर आप देखोगे तो according to money control user तेरह प्रतिशत लोग कह रहे हैं कि बेचो, बाकी हर कोई कह रहा है खरीदारी करो, खरीदारी करी है तो बने रहो। Zomato में अगर आप देखने की कोशिश करेंगे डिविडेंड की अगर सबसे पहले मैं बात करूँ तो अभी तक कोई डिविडेंड इन्होंने दिया नहीं है। बोनस की बात करूँ तो भूल ही जाओ कि अभी शायद उतना पुराना नहीं हुआ है। कंपनी के रेवेन्यू लगातार बढ़ जरूर रहे थे। 2018 में रेवेन्यू था 370 करोड़ का, 2020 आते आते ये 2300 करोड़ पर आ गया, लेकिन 21 में वापस रेवेन्यू गिर गए इनके, कोविड वाला माहौल भी था। 1713 करोड़ रहा, लेकिन 22 में ये 3611 करोड़ रहा। अभी अगर आप देखो तो कंपनी क्वार्टरली 1500 करोड़ का रेवेन्यू कर रही है। इसी रफ्तार से भी बढ़ेंगे तो मही तो साल भर में 5500 से 6000 करोड़ तक के रेवेन्यू हो सकते हैं। लेकिन दिक्कत कहां पर है? दिक्कत है प्रॉफिट्स। कंपनी प्रॉफिट में नहीं है, कंपनी लॉस कर रही है, वो भी लगातार लॉस कर रही है और वो भी बड़े लॉसेस कर रही है, और ये डेफिनेटली एक बहुत बड़ी दिक्कत है। उसके अलावा कंपनी की जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो है कि कंपनी का जिस सेक्टर में है उस सेक्टर का होना। देखो कंपनी फूड डिलीवर करती है, लेकिन डेफिनेटली जो कंपटीशन है स्विगी से वो भी काफ़ी बड़ी है। इसके अलावा और भी कुछ धीरे धीरे स्टार्टअप्स खुल के भी आ रहे हैं, तो वो भी इनके लिए दिक्कत हो सकती है। और कंपनी को क्या है कि भैया कस्टमर को प्लेटफॉर्म पे रोके रखना एक चैलेंज है। अगर आप डिस्काउंट नहीं दोगे कस्टमर नहीं रुकेगा। कस्टमर को अगर कहीं और ज़्यादा डिस्काउंट मिल गया वो चला जाएगा वहां पर, अगर स्विगी देगा डिस्काउंट तो वहां चला जाएगा। इसके अलावा जो ब्लिंकिट को उन्होंने अक्वायर किया है, बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करके किया है ब्लिंकिट को अक्वायर। और डेफिनेटली देखो ब्लिंकिट का जो है बिजनेस, ई कॉमर्स का जो बिजनेस है उसमें कई सारे कॉम्पिटिटर हैं इनके। चाहे हम जेप्टो की बात करें, चाहे हम डंजो की बात करें, चाहे हम बिग बास्केट की बात करें, या और कुछ स्टार्टअप्स की बात कर ले, यहाँ पर बहुत सारे हैं, यहाँ पर बहुत सारे, और सब कुछ चलता है भैया डिस्काउंट पे वो, ठीक है, कम डिलीवरी चार्ज पे, डिस्काउंट पे बहुत कुछ चलता है ये। और कहीं ना कहीं ब्लिंकिट भी लॉस में है। देखो सबसे पहले तो कंपनी की जो सिचुएशन है वो ये है कि इनका प्रॉफिट में आना ज़रूरी है और कंपनी प्रॉफिट में नहीं आ रही है। और जिस सेगमेंट में ये कंपनी है वहाँ पर आपको ये समझना पड़ेगा कि पैसा आग की तरह, मतलब पानी की तरह सॉरी, इनको बहाना पड़ेगा। जिस दिन बहाना बंद कर दिया पैसा इन्होंने, कोई और प्लेयर आएगा वो मार्केट को अक्वायर करेगा, कैप्चर करेगा। और इनका जो अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो अभी भी इनको वक्त लगेगा प्रॉफिट में आने में।
और बिजनेस जो है वो काफ़ी रिस्की है क्योंकि कंपटीशन इस स्पेस में काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा है। तो डेफिनेटली आप ये नहीं कह सकते कि आज से पाँच साल दस साल बाद भी Zomato रहेगा, क्योंकि क्योंकि अगर आप दस साल पहले चले जाओगे तो पता चलेगा कि फूड डिलीवरी में कई सारी ऐप्स थी, फूड पांडा आपको पता हो, और भी दो तीन ऐप थी, आज कहीं पे किसी का नामो निशान तक नहीं देखने को मिल रहा है। तो अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगा कि Zomato देखो कंपनी लॉन्ग टर्म का होराइजन में अभी इसके बारे में नहीं सोच रहा हूँ, लेकिन शॉर्ट टर्म में यह ज़रूर है कि अगर ये शेयर आपको पचास रुपए के आसपास मिलता है खरीदारी के मौके बनेंगे। ये मैंने पहले भी कहा था, जब ये टूट रहा था चालीस के आसपास जा रहा था, पैंतालीस के आसपास मिल रहा था, मैंने कहा था कि पैंतालीस से पचास का रेंज बाइंग का रेंज है, वहां पर खरीदारी कर सकते हो। लेकिन दोबारा जब तेज़ी दिखाएगा तो ज़्यादा लालच मत करना। अगर पर शेयर आपको पंद्रह बीस रुपये का भी फायदा होता है या फिर दस बारह रुपये का भी फायदा होता है तो एक बार के लिए प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। ये मैंने पहले भी कहा था, अभी भी अपने उसी स्टेटमेंट पर कायम हूँ कि यहाँ से थोड़ी बहुत तेज़ी अगर आती है, शेयर पैंसठ के आसपास दोबारा अगर जाता है, प्रॉफिट लेने के मौके होंगे, निकलने के मौके होंगे। दोबारा टूट कर अगर पचास पे आएगा, दोबारा बाइंग के मौके दोबारा वहाँ पर बन सकते हैं। Zomato अगर आप देखो खरीदारी करने का ये सही मौका, ये कहना है टिकर टैप का, मेरा नहीं। मैं कहूँगा कि थोड़ा सा और इंतजार करना चाहिए, पचास के आसपास मौके बन सकते हैं। Eighty three percent, eighty one percent analyst कहते हैं खरीदारी करो Zomato में। होल्डिंग की अगर हम बात करें, शेयर होल्डिंग की बात करें तो जैसे कि कहा कि प्रमोटर कोई एज सच बड़ा है नहीं यहाँ पर, ज़्यादातर होल्डिंग आपको अदर्स में ही देखने को मिलेगी। 82.99% की होल्डिंग, रिटेल वालों के पास 4.41% की होल्डिंग देखने को मिल रही है अभी के लिए। तो देखो Zomato पहली चीज़ तो ये कि डेफिनेटली कंपनी बहुत सारा बहुत कुछ कर रही है और बहुत चैलेंजेस भी ले रही है। टेन मिनट डिलीवरी की अगर हम बात करें या फिर अब ब्लिंकिट की टेन मिनट डिलीवरी की बात करो या फिर Zomato की टेन मिनट सॉरी टेन मिनट की डिलीवरी की बात करो, डेफिनेटली ये वो चीज़ें हैं जो यूथ को अट्रैक्ट करती है। और अगर सब कुछ सही रहा तो कंपनी के पास से पलट भी सकते हैं। तो अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगा कि देखो अगर आपको खरीदारी करनी है Zomato में तो थोड़े से करेक्शन का वेट कर लीजिए। अगर आपको पचास के आसपास मिलता है, पचास के आसपास, तो डेफिनेटली खरीदारी के मौके वहाँ पर बन सकते हैं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Zomato के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.